निश्चित रूप से हिंदू राष्ट्र बनेगा।
बिल्कुल गुरुदेव की यात्रा हिंदू राष्ट्र होके रहेगा। हम
हिंदू जोड़ो यात्रा जो है चल रही है, पैदल यात्रा चल रही है हमारे साथ। इसमें हजारों लाखों की तादाद में कई भक्त लोग भी चल रहे हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे। जी, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सत्यनारायण वैष्णव है।
कहाँ से आए हैं?
मैं भीलवाड़ा से, राजस्थान।
ओके, अच्छा, यात्रा में शामिल हो गए हैं, कैसा लग रहा है?
जी जी, यात्रा में शामिल होने आया हूँ। हम तीस लोग आए भीलवाड़ा से महाराज जी की सेवा में।
अच्छा, कैसा लग रहा है यात्रा में?
बहुत अच्छा लग रहा, जन्नत, अब स्वर्ग लग रहा, स्वर्ग।
अच्छा,
ऐसा युग कभी आया ना आएगा। Hindu Ekta, जय सिया राम।
राजस्थान भीलवाड़ा से।
कैसा लग रही है यात्रा बाबा जी?
बिल्कुल गुरुदेव की यात्रा हिंदू राष्ट्र होके रहेगा। हम सब गुरुदेव के साथ हैं। जय जय श्री राम।
जय जय श्री राम। क्या कहना चाहेंगे यात्रा को लेके?
जय श्री राम।
यात्रा को लेके ब- बहुत अच्छा माहौल है और भारत हिंदू राष्ट्र बन के रहेगा। अब हम सब साथ में भीलवाड़ा राजस्थान से।
कहाँ से आए हैं आप?
राजस्थान भीलवाड़ा से।
अच्छा, कितने बजे पहुंचे आप यहाँ तक?
हम दो बजे रात को।
दो बजे।
खाने पीने की क्या व्यवस्था रही सब?
खूब व्यवस्था है गुरुदेव की, अच्छा कृपा है, कोई कमी
खाने में बहुत अच्छी व्यवस्था है।
ये यात्रा कहाँ तक जा रही है, आपको जानकारी है?
नहीं।
ओरछा धाम तक जा रहे
तो आप लोग ओरछा तक जाएंगे?
हाँ।
चलिए, बहुत और भी हमारे साथ कुछ भक्तगण उनसे जानेंगे।
जी।
क्या नाम है आपका, कहाँ से आए हैं आप?
कुलदीप सिंह टोली, यूपी, यूपी सहारनपुर।
अच्छा, यात्रा कैसा लग रही है आपको चल के?
यात्रा की लग तो रही अति उत्तम, इसकी आवश्यकता बहुत पहले से थी। ऐसी माता ने जन्म दिया, हमारे गुरुजी को जन्म देकर कि धन्य हो गया ये हिंदू राष्ट्र, हिंदू धर्म। इनकी प्रेरणा से ये समस्त हिंदू बंधु साथ चल रहे हैं और मुझे पूर्ण विश्वास है बालाजी महाराज पर निश्चित रूप से आने वाले समय में हिंदू राष्ट्र निश्चित रूप से हिंदू राष्ट्र बनेगा। हमारा पहले से ये जानते हैं कि भारतवर्ष एक जगत गुरु रहा है, हिंदू राष्ट्र रहा है और रहेगा, हमेशा रहेगा, क्योंकि ये हमारा हक है। जब बंटवारा हुआ था तभी जानते हैं, एक तरफ हिंदुस्तान था, दूसरी तरफ पाकिस्तान था, बांग्लादेश था, तो इसलिए ये हिंदू राष्ट्र की आवश्यकता है, जिसलिए इस देश की आज़ादी के लिए शहीद भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आज़ाद ने हंसते हंसते इस देश के लिए अपने खून का बलिदान दिया था। आज समस्त हिंदुओं से मैं निवेदन करता हूं, आओ हम सब अपनी आहुति दें इस राष्ट्र के लिए, इस धर्म के लिए। हमें अपना कर्तव्य निभाना है। मित्रों, जिस तरह आज़ादी आई थी, हमें आज़ादी भी यूं ही प्राप्त नहीं हुई थी। लाखों दीवानों ने गर्दन कटाई थी। सच कहता हूं, तब कहीं आज़ादी आई थी। सबसे पहले दयानंद ही ललकारा था, अठारह सौ सत्तावन का वह हलकारा था।
अंग्रेजों को घर घर जाकर जिसने धिकारा था, परवाने प्रज्वलित शिखा को चूम गए, न जाने कितने ही पागल बिन पिए झूम गए। भगत सिंह की भक्ति बिना ये हवन न होता, आशाओं की वर्जे होती ये कफन न होता। वो सुभाष चंद्र बोस का जोशीला नारा कितने सरफरोश ने अपने खून बहाता। मैं तो ये कहूँगा, उठो हिंद के शेरों, अब तुम्हारी बारी है। और पंडित हमारे गुरुजी dhirendra shastri के सपने को साकार करने की अब तैयारी है।
बाबा को क्या, बाबा को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
बाबा को मैसेज हम कौन है देने वाले? हम तो, अरे हम बाबा के तो हम सेवक हैं, हम बाबा को कोई मैसेज नहीं, हम तो उनके चरण सेवक हैं, हम तो उनके आदेश का पालन करने वाले एक तुच्छ प्राणी है मित्रों।
नहीं, इस यात्रा को लेके कि कैसा लग रहा है? ठीक है, और भी हमारे साथ लोग हैं, उनसे भी बात करेंगे।
आखिर।
आपका क्या नाम है, कहाँ से आए हैं आप,
हाँ, जैसे मेरा नाम है सुरेंद्र सिंह, मैं हूँ राजस्थान भरतपुर डिस्ट्रिक्ट।
कैसी लग रही यात्रा आपको,
यात्रा अच्छी लग रही है, मैं लेकिन हिंदुओं को ये कहना चाहता हूँ, हिंदुओं आपको ये मैसेज देना चाह रहा हूँ कि यात्रा तभी सफल होगी जब आप मेरी ये बात सुनोगे, नहीं तो ऐसी हम दस यात्रा कर लें तो, तो भी मनोज पूरा नहीं।
क्या मैसेज देंगे हिंदुओं को? बोलिए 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 बोलिए।
देखो, हमको पाश्चात्य संस्कृति को निकालना पड़ेगा।
बिल्कुल,
पाश्चात्य संस्कृति जब हमारे समाज से निकलेगी तो पाश्चात्य संस्कृति हमारे समाज से निकलेगी तो हिंदू राष्ट्र अपने आप बन जाएगा।
धीरे धीरे चले, धीरे धीरे भाई, धक्का ना दे। हाँ
देखो, गुरुकुल जाना भूल गए, हम जाते हैं कॉलेज, ज्ञान की गंगा बहती नहीं, मिलता है नॉलेज।
हाँ,
माता पिता की भूले बदलना, गुरु के छूना चरण, hello hi how are you से दिखलाते हैं आचरण।
वाह वाह,
छोटे बड़ों का आदर भूले, बड़े छोटों का प्यार, रिश्तों की मर्यादा भूले, टूटा है परिवार।
हाँ चलो एक सेकंड, अभी एक सेकंड मौजूद रहेंगे, हम बात करेंगे। अभी कुछ इमरजेंसी आ गई है, पुलिस प्रशासन की गाड़ी निकल रही है, एम्बुलेंस निकल रही है, आप देख सकते हैं तस्वीरों में। कुछ इमरजेंसी आ जाने के कारण हमको साइड होना पड़ा। फिर हम अपनी बातों को कंटिन्यू रखेंगे। कैमरा पर्सन जी को कहेंगे आए सामने आए, बात करते हैं हम। हाँ, आप अपनी पूरी बात रखें।
मुंह मुंह बोली बहनों के प्रति रखते गंदी नजर, वृद्ध आश्रम में माता पिता घर से हुए बेघर, ब्रह्मचार्य, ब्रह्मचार्य धर्म नहीं, शास्त्र सम्मत कोई कर्म नहीं।
हाँ,
अब मैं, अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखो हम अपनी पाश्चात्य संस्कृति को कैसे निकाल सकते हैं।
कैमरे में देख के बोले, कैमरे।
आप बताइए, आप जन्मदिन तारीख के हिसाब से मनाते हैं? तारीख तिथि, जन्मदिन हमेशा तिथि के हिसाब से मन-, मनाएं, तारीख के हिसाब से नहीं, क्योंकि हमारे जो रामकृष्ण है सबसे बड़े महानायक, हम उनका जन्मदिन तिथि के अनुसार मनाते हैं, उसी परंपरा के अनुसार मनाएं। उनके जन्मदिन पर हम दान पुण्य कथा भागवत करते हैं, तो ऐसा ही करें ना, ना, ना कि हम भाई बियर विस्की बहुत पक्की है।
ये देखिए फल फ्रूट भी मिल रहे हैं, वाह क्या व्यवस्थाएं हैं, लीजिए।
यही कहना चाहता हूँ, पहले पाश्चात्य संस्कृति को निकालो, कैंसर की तरह फैला हुआ। जय श्री राम।
बिल्कुल, तो आपने देखा कि किस तरीके से जो यहाँ पर भक्त आए हैं, कोई भीलवाड़ा राजस्थान से है, कोई यूपी से है, कोई महाराष्ट्र से है, और सब आए हैं, सबको बड़ा ही आनंद आ रहा है इस यात्रा के साथ साथ इन लोग चल रहे हैं और इनको पूरा इछावर तक ये करेंगे।